गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स एस्वी एकेडमी रावला की ओनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है क्लास 12 सुब्जेक्ट इंग्लिज लेशन 2 A. रूम 10 इंटू 8 पिछले वीडियो में अपने इस लेशन को बढ़ रहे थे आज उसी से अगे अपने स्टार्ट करने जा रही है तो आपकी बुक के पैज नमबर 8 का सेकिंड लाश्ट फेराग्राफ जहां से अपने इसे पढ़ेंगे अब तक हमने पढ़ा था मलिक फेमिली के बारे में जिसमें सिर्मान मलिक एक जोब में हैं और उनकी पतनी ग्रै स्वामी नी जो दिले में अपना एक नया मकान बनवा कर वहीं रहने के बारे में सोचती है और किस तरह से वो एक उस बंडार ग्रै के जिसमें वो चाहती है कि मत्योंने से पुरू उनकी सास को वहां रखा जाएगा और बाद में उसी को एक बंडार ग्रै के रूप में कामें लिया जाएगा वोश्यम मैनत करके उस बिल्डिंग को बनवाती है लेकिन तब ही उन्हें पता चलता है कि गॉर्मेंट ने वेक राय पे रख लिया है उसी से आगे अपने आज पढ़ने जा रहे हैं देन दे वर ट्रांसफ़र्ड फ्रॉम डैली तब ही उनका दिल्ली से स्तानांतरन हो गया यांकि स्रिमान मली जो दिल्ली में जॉब कर रहे थे अब उनका स्तानांतरन कहीं अन्यतर हो गया हलंकि उन्होंने मकान है वो भी दिल्ली में त्यार करवाया था मिस्टरेस मलिक वाज हैपी इससे स्रिमती मलिक खुश थी जब सोचो यहां पर कैसा क्यों है जब वो उस नए मकान में रहना चाहती है वहीं पर उन्होंने अपनी मैनत से मकान मनवाया है खुद मैनत करके फिर भी वह वहां से स्तानांतर होने पर खुश है क्यों तेखते हैं क्योंकि वह सोचती है कि अब वैस गर को और अधिक नहीं देख पाएगी तो इस मकान में नहीं रहने का दद भी उसे नहीं सताएगा और बाद में किराई से प्राप्त होने वाले उस बारी रिकम के बारे में सोचकर वे अपने मन को सांतोना देती थी यानकि उसने सोचा कि अगर यहीं रहेंगे तो यह बिल्डिंग जो हमने अपनी मैनत से बनवाई है इसमें नहीं रह पाने का दुख सताएगा लेकिन या से चले जाएंगे तो ना तो यह बिल्डिंग दिखेगी और ना मन में बार बार ऐसे विचार आएंगे और आकेकार अपने मन को वो सांतोना देने के लिए उस किराई की बारी रिकम के बारे में सोचती है इस परकार एक जिगे से दूसरी जिगे तक स्तानांतरित होते रहने के कारण उन्हें दिल्ली में पुने पदस्तापित होने में कई और वर्षों का इंदजार करना पड़ा यानिकि उसके बाद में उनके इस्तानातर ने एक जिगे से दोसी जिगे होते रहे और उनने काफी लंबा इंतियार करना पड़ा कि वो फिर से दिली में उनकी पद्ध तापना हो और वो उस मकान तक जाए In the meanwhile, Mr.S. Malik's mother-in-law passed away और उसी दोरान सिर्मती मलिक की सासुमा है वो गुजर गई यानिकि उनके मत्य हो गई, their daughter had been married और उनकी पुत्री की शादी कर दी गई यानिकि सिर्मती मलिक की पुत्री जो थी उसके विवाय हो गया In the way, they were lucky that their house had been rented to the government एक प्रकार से वो बागे साली थे कि उनका मकान सरकार ने किराय पर ले रखा था Private tenants are such a headache और वो सोचते हैं कि निजी tenants का मतलब करायदार तो केवल सरतर्त होता है यानिकि एक आपत मौल लेने के समान होता है There is no end to their complaints and demands और वो सोचते हैं कि जो निजी करायदार होते हैं उनकी सिकायतों और मांगों का कोई अंत नहीं होता है And then they are more often that not irregular in the payment of rent और उसके बाद में वो सोचते हैं कि और तब अक्सर वे कराय का बुक्तान समय पर नहीं करते Mr. S. Malik's house having been re-questioned by the government The rent was credited to their bank account every month regularly Shri Matri Malik के मकान को जब सरकार ने अधिकत कर लिया तो फिर किराय की रकम परती माय नियमित रूप से उनके बैंकाते में जमा होते गई Only their son remain to be married now अब तो केवलोन के पुत्र का वह करना ही सेज था Mr. Malik thought that they would rather be done with it before he retired और शिर्मान मलिक सोचते थे कि उन्हें सेवा निवर्थ होने के पेले यह भी कर देना चाहिए यानके वो सोचते थे कि इससे पेले कि मैं सेवा निवर्थ हूँ उससे पेले मुझे यह काम भी निप्टा देना चाहिए Their son had been married Mr. Malik had retired from service But their house had not yet been related by the government उनके पुत्तर का विवाय हो गया और सिमान Malik भी बदमुक्त हो गय यानके सेवा निवर्थ हो गय परन्तु उनके गर को सरकार के द्वारा अभी भी मुक्त नहीं किया किया था यानके वो अभी भी सरकार के दिगान में था Mr. and Mr. S. Malik lived with their son and daughter-in-law in a rented house सिरिमान और सिरिमती Malik अपने पुत्तर और पुत्तर वदू के साथ एक किराय के गर में रहते थे Mr. Malik was still fighting with the government for the release of the house when his aunt came सिरिमान मलik अभी सरकार से अपने गर को मुक्त करवाने के लिए जगड ही रहे थे यानकी संग्रेस कर रहे थे प्रयास कर रहे थे कि उनका अंत आ पहुंचा He passed away without being able to live in his house even for a day और बिना एक दिन के भी अपने द्वारा निर्मीत उस गर में रहे भी नहीं वे गुजर गए यानकी उनकी बवी मर्तियों हो गई Now within three months the house was d re-questioned और अब थीन मेनों के अंदर ही उनके गर को अधिक रैंट से मुक्त कर दिया गया यानकी जो पहले सरकार के अधिक रैंट में था उसको अब मुक्त कर दिया गया था कौन से तीन मेनों के अंदर की मलिक साहब की मर्तियों के तीन मेने के अंदर ही मिस्ट्रेस मलिक दोटर इंलो वाज कीनर देन मिस्ट्रेस मलिक टूशिप टू हर ओवन हाउस सिर्मती मलिक की पुत्र वदू अपने मकान में जाने के लिए अपनी सास की पेक से अधिक उच्छ थी जैसे ही उन्हें अपने मकान का कबजा वापस मिला यानकि जब से उन्हें अपने मकान को दिखाएं मुक्त कर दिया गया यानकि उनको कबजा वापस दे दिया गया तो उसमें रंग रोगन करवाया और किरायके मकान को छोड़कर अपने मकान में शिप्ट करने के बाद प्रारमहा गया यानकि जैसे उन्हें वापस मिल गया तो उन्हें अपना उस मकान को फिर से रंग रोगन करवाया और वापिस जाने की तैयारियां शुरू करती दे फरनीचर डिलर्स हैड बिन ओडर टू सप्लाई ए नंबर ओफ पीशेज विछी डेट और जो फरनीचर वाला था उसे फरनीचर के सप्लाईर को अने एक आफशिक फरनीचर आइटम की सप्लाई के अदेश दे दिये गे उसने फरनीचर इनके मकान में पहुंचा भी दिया सब्सक्राइब करें और यह सब्सक्राइब करें और यह वर्षा है वह बहुत बारी थी यान की बारी वर्षा हो रही थी यह वैटिड एंट वैटिड उन्होंने इंतजार और इंतजार किया देन इट वाज टाइम फ़र मिश्टर मिश्टर एच मलिक जसन टू गो टू दा ओपिस और तभी सिरी में थी मलिक के पुतर के ओपिस जाने का समय हो गया इट वाज डिसाइड टेड देवूट शिफ्ट इंदा इंग और यह दिन नहीं किया गया कि वे शाम के समय उसमें शिफ्ट होंगी इट कंटिनीव टू रेन त्रू आउट दा डे और पूरे दिन वर्सा होती रही इट वाज रेनिंग एज एवर इंदा इंग और यह बारी वर्साइड शाम के समय भी वैसी ही हो रहे थी मंडे वीं एन ओस्पियस टे मिश्ट्राइस मलिक वांटे टू शिफ्ट इफ दे कोड सुमवार का दिन सुब मांते वे यानकि ओस्पियस एक मांग लेक या सुब अवसार शिर्मती मलिक चाहती थी कि यदि संबभ हो सकता तो नहीं आज ही शिफ्ट होना था यानकि वो सोचती है कि सुमवार का दिन सुब था अते शिर्मती मलिक चाहती थी कि यदि संबभ हो तो किसी परकार शिफ्ट हो जाए जाए out of consideration of for his mother the son decided to shift even though even though it continued to ran heavily अपनी माँ का ख्याल करते वे पुतर ने मुशला दार बारिश होते रेने के बावजुद भी shift हो जाने का फैशला कर लिया they sent for a taxi in addition to their own car and made a formal move अपनी श्यम की कार या गाड़ी होने के बावजुद भी उन्होंने किराय के एक टैक्सी भी मंगवाली तथा अपने गर में प्रवेस की उपचारिक्ता को पूरा किया the rest of the luggage could be shifted later और बच्चे वे समान को बाद में स्तानंतरित या वाम बदला जा सकता था इट वाज रेनिंग इंसेंटली और वारी से वो लगातार हो रही थी sitting in the back seat of the car Mr.S. Malik was lost in memories कार की पिछली seat पर बैठे वे स्रीमती मलिक अपनी समत्यों के अंदर खो गई यानकी वो अपनी उन यादों के अंदर खो गई कि किस तरह से उन्होंने मकान मनाया था या जो कुछ भी है what happens she had taken while the house was under construction और वो सोचती है कि जब यह मकान निर्माना दीन था उसमें इसके बनाने में उसने कितना प्रिसम किया था that is when she Mr. Mills और वो दिन याद करती है कि जब वह इस बागदोड के अंदर अपना भोजन भी नहीं कर पाती थी the day she stood in the scratching heat of the sun supervising the work in progress scratching heat यानकी जुलसाने वाली गर्मी बिसन जुलसाने वाली गर्मी के दिनों में भी वह जुलसाती दूप में निर्मान कारे की प्रगती देखते वे खड़ी रहती थी the day she was drenched in rain और बर्सात में तरबतर बीखते रहकर भी कारे कानेक्शन करती थी the architect had prepared a sketch of the house in color the way it would look when completed वास्तुकार ने मकान का एक रंगी इंटेका चितर बनाय था जिसे देखने पर ये मालूम पढ़ता था कि निर्मान पूरा हो जाने पर ये मकान कैसा दिखेगा it had the figure of the lady of the house standing on the veranda with her back towards the marble pillar इसमें उसने ग्रैस्वामीनी का चितर बनाय था जाओं से ब्राम्दे में संगमर्मर के स्तंब की तरफ पीट के वे खड़े होने की मुद्रा में दिखाय गया था elegant and graspal यान की कितना सुन्दर बवय और सुरूची पूर्ण था एक image of contentment यान की एक संतुष्टी की परति मूर्थी लगते थी यान की एक मूर्थी जो एक संतुष्टी से बरिवी हो कलेडी ने महरून सारी और जो की लाल बादामी रंग की सारी पहने हुए थी Mr.S. Malik felt that the architect had painted है स्रीमती मलिक ने महसूस किया कि वास्तोकार ने उसे ही वहाँ पर चितरित किया था बट शी नेवर वर महरून कलर्ट सारी परन्तु वह तो कभी भी महरून कलर की सारी नहीं पहनती थी The figure in the sketch however was as tall as Mr. Malik और उस sketch की अकरती हालंकी उतनी ही लंबी थी जितनी की सिरमती मलिक शुना Recleaning against the pillar she stood the way Mr. Malik used to stand और वो सोचती है Stamukasara लिए चितर वाली मैला ठीक उसी तरह खड़ी थी जिस प्रकासिरमती मलिक खड़ी होती थी Mr. Malik saw the figure in the sketch and would go and stand before the dressing table many a time Shirmati Malik कई बार sketch के उस चितर को देखती और फिर गर में अपनी dressing table के सामने खड़ी होकर निहारा करती थी She thought that she must show that sketch to her daughter-in-law sometime और वैं सोचा करती थी कि कभी इस sketch को वैं अपनी पूतरवदू को आउसे दिखाएगी Her daughter-in-law was sitting on the front seat with her husband और उनकी पूतरवदू अपने पती के साथ आके की seat पर बैटे वी थी Moving the river view glass of the car towards sir और जिसने की पीछे कादर से दिखाने वाले कार के सीसे को अपने तरफ कुमाया वा था She started repainting her lips और उसने अपने होटों को फिर से रंगना शुरू कर दिया Where was the need to paint the lips when they were going to their own house? यह सिनमती मलिक सोचती है कि जब वे अपने श्यम के गर में जा रही थे तो उन्हें फिर से रंगने की कहाँ आप सकता थी At the most they would eat and then go to sleep अधिक से अधिक वे बोजन करते हैं और उसके बाद में सो जाते Strange are the ways of modern girls और वो कहती है कि आजकल की इन लड़कियों का तो अजीब सा तरिका है And how the girl talked और उसके बाद में सोचती है कि बोलती कैसी है यान कि आजकल की लड़कें बातें कैसी करती है See what jabbering stand click और उसके बाद में वो कहती है कि लगतार ये तो बखबख करती रहती है Jabbering यान कि continue बोलते जाना Why must she talk with her own husband in English और उसके बाद में वो कहती है कि उसे अपने पती से इसमें अंग्रेजी में बात करने की कहां आप सकता है यान कि वो अपने पती से अंग्रेजी में बात क्यों करती रहती है Mr. S. Malik had not picked up English स्रीमती Malik है वो अंग्रेजी नहीं सीख पाई थी She had felt in this only वह के वल इसी में ही एस पल रही थी She had accomplished everything else in life बाकि इसके तरिक उन्होंने जीवन में सब कुछ प्रापत कर लिया था She learned ballroom dancing और यहां तक कि उन्होंने ball dance करना भी सीख लिया था तो आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं Next वीडियो में इसी lesson के साथ इसे continue करेंगे तब तक के लिए good bye Thanks for watching and have a nice day